पाठ दस, अव्यय indeclinables. जिन शब्दों में काल, वचन, लिंग या कारक के कारण किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता, उन्हें अव्यय या अविकारी शब्द कहते हैं। अव्यय शब्द सदा एक जैसे रहते हैं। अव्यय के भेद, काइंड्स ऑफ indeclinables. अव्यय के चार भेद होते हैं। एक, क्रिया विशेषण एडवर्ब। दो, संबंध बोधक प्रेपोजिशन। तीन, समुच्चय बोधक योजक कंजंक्शन। चार, विस्मयादि बोधक इंटरजेक्शन। एक, क्रिया विशेषण एडवर्ब। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे खरगोश तेज दौड़ता है, चारू उधर जा रही है, हाथी धीरे धीरे चलता है। पहले वाक्य में तेज शब्द दौड़ता है क्रिया की विशेषता बता रहा है। दूसरे वाक्य में उधर शब्द जा रही है क्रिया के स्थान संबंधी विशेषता बता रहा है। तीसरे वाक्य में धीरे धीरे शब्द चलता है क्रिया की विशेषता बता रहा है। अतः तेज, उधर, धीरे धीरे क्रिया विशेषण है। दो, संबंध बोधक अव्यय प्रेपोजिशन। जो अव्यय शब्द वाक्य में आए संज्ञा या सर्वनाम के बाद आकर उसका संबंध दूसरे पदों से प्रकट करते हैं, उन्हें sambandhbodhak avyaya कहते हैं। जैसे मेज के पास कुर्सी है, राजा भिखारी को कपड़े देता है। पहले वाक्य में के पास मेज के बाद आया है तथा मेज का संबंध कुर्सी से प्रकट कर रहा है। दूसरे वाक्य में को के लिए भिखारी के बाद आया है तथा भिखारी का संबंध कपड़े से दिखा रहा है। संबंध बोधक अव्यय के अन्य उदाहरण। एक, सीता के घर के सामने गीता का घर है। दो, रोहन के पास सुंदर सी घड़ी है।
तीन, समुच्चय बोधक अव्यय कंजंक्शन। जो अव्यय दो शब्दों, वाक्यांशों अथवा वाक्यों को जोड़ने का कार्य करते हैं, उन्हें समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं। जैसे एक, रवि और रितेश घर जा रहे हैं। दो, अपनी Hindi की पुस्तक पढ़ो अथवा सो जाओ। चार, विस्मयादि बोधक अव्यय इंटरजेक्शन। जो अव्यय शब्द हर्ष, शोक, घृणा, भय, क्रोध, लज्जा, खुशी आदि मन के भावों को प्रकट करते हैं, उन्हें विस्मयादि बोधक अव्यय कहते हैं। जैसे एक, वाह तुम मैच जीत गए। दो, हे भगवान कैसा अन्याय है।